नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, हर वर्ष की तरह 2025 में kark rashi वालों के लिए कैसा रहने वाला है और kark rashi उन व्यक्तियों की जिनके जन्म के ऊपर नक्षत्र के आधार पर जिनका kark rashi में नाम निकला है, और वो नाम हो सकते हैं ही, हु, हे, हो, डा, डी, डू, डे और डो। इन अक्षरों का जो है राशि जो बनती है वो kark rashi बनती है। स्वामी चंद्रमा होता है और ये बड़े ही संवेदनशील होते हैं, लोगों के सहायक होते हैं, कल्पना लोक के अंदर भ्रमण करने वाले होते हैं, यानी प्लानिंग इनके दिमाग के अंदर कोई ना कोई जो है वो चलती रहती है, सफल भी होती है, लेकिन कार्य करते करते ये उस कार्य को छोड़ के दूसरे कार्य में जुड़ जाते हैं, वो इनके लिए घातक हो जाता है। कार्य पूर्ण करें फिर दूसरा काम आप प्रारंभ करें। तो ये kark rashi वालों के लिए अब मैं बता रहा हूं कि बृहस्पति ये आपके 11वें स्थान के अंदर मौजूद है, जो लाभ देने वाला है, संतान देने वाला है, पढ़ाई में उन्नति देने वाला है, भाइयों से सहयोग देने वाला है और वैवाहिक सुख ये जो है प्रदान करने वाला है। और ये बृहस्पति अब आपके 14 मई को इस राशि को छोड़ करके और आपके 12वें स्थान में चले जाएंगे, जो खर्चा बहुत करवाएंगे, लेकिन वो खर्चा धार्मिक कार्यों में होगा या फिर कोई निर्माण निर्माण आदि के अंदर, जैसे मकान का निर्माण है, कोई गाड़ी की खरीद फरोख्त है, या उनके अंदर जो है ये खर्च करवाएंगे। शनि जो है वो आपके 8वें स्थान में है। अभी आपको शनि की ढैया चल रही है और ये शनि की ढैया आपकी उतरने वाली है ये 29 मार्च को। 29 मार्च तक अभी आप शनि की ढैया में रहेंगे। 29 मार्च के बाद ये ढैया से आप निकल जाएंगे तो ये शनि आपके लिए अच्छा हो जाएगा। राहु आपकी राशि से ये जो है मीन राशि में राहु चल रहा है, तो मीन राशि का मतलब है कि आपके नवम स्थान की जगह, नवम स्थान के अंदर जो है राहु चल रहे हैं, जो भाग्य की वृद्धि देने वाले हैं, लेकिन भ्रमण बहुत करवाएंगे।
भागदौड़ बहुत रखेंगे, कोई कार्य सफल होंगे और कोई विफल भी होंगे। तो ये मैंने आपको तीन ग्रहों के, और ये राहु आपके 18 मई तक चलेंगे। इसके बाद फिर राहु आपके दसम स्थान में चले जाएंगे, राशि परिवर्तन हो जाएगा और उसके आपके परिणामों के अंदर भी परिवर्तन हो जाएगा। अब मैं आपको मासिक फलादेश देने का प्रयास कर रहा हूं। जनवरी के महीने के अंदर आपका साहित्य से, संगीत से इनकी रुचि आपकी बढ़ेगी। नई जिम्मेदारियां उठाने में आप सक्षम रहेंगे, जो भी जिम्मेदारी आपको मिलेगी। मदद की आशा ना करें किसी से, अपने सेल्फ डिपेंड होकर के आपको काम करना होगा। मान सम्मान के अंदर आपकी वृद्धि होगी। फरवरी के महीने में आश्वासन अधूरे रहेंगे, भाग्य की ये विडंबना जाने और स्थानांतरण लाभप्रद हो सकता है, स्थान परिवर्तन आपको लाभ देने वाला हो सकता है। कानूनी पचड़ों में उलझ आप सकते हैं, इसलिए कानूनी पचड़ों में ना पड़ें। परिवार में खुशियां आपको प्राप्त होंगी और सुख के साधन आपको प्राप्त होंगे। मार्च के महीने के अंदर आपके व्यवहार में रुकावट आ सकती है। मित्र सहयोग मिलेगा। नौकरी पेशा जो है करने वाले वो खुश रहेंगे। व्यक्तिगत समस्याएं जो है सुलझ जाएंगी और परिवार कहीं घूमने फिरने का अवसर जो है वो ढूंढेगा और परिवार में घूमने फिरने का अवसर आपको प्राप्त होगा। अप्रैल के महीने के अंदर श्रम यानी मेहनत और संघर्ष अधिक होगा, लाभ उस समय पर कम मिलेगा। शत्रु जनित षड्यंत्र और बदनामी, इससे जो है आपको बचना होगा। उन्नतिप्रद समाचार से खुशी आपको मिलेगी। राज समाज के अंदर आपका रुतबा बढ़ेगा। मई के महीने में ग्रह चाल के अनुसार ये अच्छा रहेगा और भाग्य विकास का संयोग बनेगा। कानूनी विवाद आपके सुलझेंगे और देश विदेश के से जो है सुख के समाचार आपको प्राप्त होंगे। जून के महीने में यह महीना नयापन लिए हुए आ रहा है। अधूरे काम को पूरा करने में सहयोग मिलेगा, राजनीति में सफलता मिलेगी और घर गृहस्थी के अंदर हास्य रस बढ़ेगा। मित्र सहयोग से नया रास्ता आपका खुलेगा। जुलाई के महीने में जमीन, जायदाद, वाहन, पशु आदि का जो है लेन देन आपको फायदेमंद रहेगा। कारोबार में जो है बदलाव होगा। रुका हुआ धन आपको प्राप्त हो सकता है, यानी धन प्राप्त होगा लेकिन थोड़ी सी देर से, और स्वास्थ्य के प्रति आपको सचेत रहना होगा।
अगस्त का महीना ये जो है आध्यात्मिक यानी धार्मिक संगति सहयोग ऐसा जो है आपको प्राप्त होगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए विशेष लाभ होगा। कानूनी विवाद नया मोड़ ले सकता है, तो उसके प्रति आपको जागरूक रहना होगा। उच्च अधिकारी से सावधान रहना होगा। सितंबर के महीने में मेहनत के चलते सेहत का ख्याल रखें। मेहनती मेहनत पर ध्यान देते रहे तो सेहत बिगड़ सकती है और अपेक्षित लाभ जो है वो संदिग्ध रहेंगे। उनमें जो भी लाभ होना है जिसको आप कामना करते हैं उनमें संदेह बना रहेगा। और तबादला यानी स्थान परिवर्तन ये लाभदायक रहेगा। विरोधी षड्यंत्र जो है रच सकता है। प्रतियोगिता के अंदर सफलता आपको मिलेगी। अक्टूबर का महीना ये जो है फायदेमंद रहने वाला है। नई योजना हाथ के अंदर आएंगी, सरकार के द्वारा लाभ के योग बनेंगे और धार्मिक कार्यों का सुअवसर आपको प्राप्त होगा। यात्रा छोटी लेकिन लाभप्रद होगी। और नवंबर के महीने में अचानक लाभ अलाभ के योग जो हैं बन रहे हैं। सूझबूझ से काम लें, बैंक बैलेंस बढ़ेगा और उपयोगी वस्तु जो है खरीदी जाएगी। समाज के अंदर मान और सम्मान में बढ़ोतरी होगी। दिसंबर के महीने में तरक्की के अवसर आपको प्राप्त होंगे। व्यापारी नया काम शुरू कर सकते हैं। आर्थिक मदद आपको प्राप्त होगी। बच्चों के अंदर खेल कूद और महिलाओं में जो है भ्रमण का अवसर उनको प्राप्त होगा। तो ये हमने आपको बताई। अब आपको चाहिए kark rashi वालों को मोती आप धारण कर सकते हैं। मोती के साथ साथ पुखराज भी आप पहन सकते हैं। आपके लिए तीन रत्न विशेष हैं, मोती है, मूंगा है और पुखराज है। इनको पहन करके चार का अंक आपके लिए लाभकारी है। सफेद रंग आपके लिए बहुत शुभ है। और अगर आप कोई भी कार्य, इसका दो का अंक है, दो तारीख पड़े, सोमवार पड़े, ग्यारह तारीख को सोमवार पड़े, बीस तारीख को सोमवार पड़े या उनतीस तारीख को सोमवार पड़े, तो उस दिन कोई भी नया कार्य आप प्रारंभ करते हैं तो लाभ ही लाभ की प्राप्ति आपको होगी। ये जानकारियां मैंने आपको दी। बाकी जानकारियों के लिए इन नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके जो भी आप जानना चाहते हैं ज्योतिष से संबंधित या वास्तु से संबंधित, जान करके लाभ उठा सकते हैं। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. Devagya Sachchidanand Vashishtha ji से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगुलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि, राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी वेबसाइट है W W W dot Shree Vashishth dot com.